आज हम एक छोटी सी आगम कथा से जानेंगे कि कुछ एक क्रूर कर्मों का फल क्रूर रूप में ही भोगना होता है। आगम की भाषा में इसे निकाचित कर्म कहते हैं, यानी उन कर्मों का फल भोगे बिना छुटकारा नहीं मिलता, चाहे आप शांत रहकर कर्मफल भोगे या आवेश में आकर, पर भोगना तो पड़ेगा ही। इसीलिए कहा जाता है कुछ भी कर्म करने से पहले सावधान या जागरूक रहे ताकि कोई निकाचित कर्म हमसे बंध न जाए। तो अब जानते हैं आगम की वो कहानी। tirthankar बनने से पहले महावीर का एक पूर्व जन्म त्रिपुष्ट वासुदेव के रूप में होता है। ये वही त्रिपुष्ट का जीव है जो पूर्व में भगवान ऋषभ का पौत्र था और भरत का पुत्र मरीचि, और भविष्य में भगवान महावीर बने। एक दिन त्रिपुष्ट अपनी राज्यसभा में एक नाटक का आयोजन करता है। सब लोग नाटक देख रहे होते हैं। इस बीच त्रिपुष्ट अपने सैया पालक को आदेश देता है कि जैसे ही मुझे नींद आए नाटक बंद करवा देना। ऐसा आदेश देकर थोड़ी देर में वो नाटक देखते देखते सो जाता है। सैया पालक नाटक देखने में इतना लीन था कि वो भूल गया कि उसे क्या आदेश दिया गया था और वो भी और लोगों की तरह नाटक देखने में व्यस्त हो गया। थोड़ी देर में अचानक से त्रिपुष्ट की आंखें खुलती है। वो नाटक को अभी तक चलता देख क्रोधित हो जाता है। उसकी आज्ञा का पालन न करने के कारण वो ये कहते हुए कि अच्छा तेरे कानों को संगीत अधिक प्रिय है तो इन कानों का ही कुछ किया जाएगा, ये कहते हुए वो उसके कानों में गरम गरम शीशा, एक तरल पदार्थ डलवा देता है। सैया पालक छटपटाकर वहीं मर जाता है। इस क्रूर कर्म के कारण त्रिपुष्ट का सैया पालक के साथ निकाचित कर्म का बंध हो जाता है। फिर आने वाले जन्मों में त्रिपुष्ट का जीव भगवान महावीर बनता है और सैया पालक का जीव एक ग्वाला के रूप में। तो ये वही सैया पालक बना ग्वाला है जो त्रिपुष्ट बने महावीर के कानों में कीले डालकर उन्हें भयंकर दुख देता है और इस तरह से अपने पुराने वैर का बदला लेता है। तो ये कहानी साबित करती है कि हर हाल में कर्म का फल चुकाना ही पड़ेगा। कर्म घूम फिर कर चाहे हजार जन्म हो या लाख, हमें छोड़ने वाला नहीं है। तो किस हिम्मत से हम बुरे कर्म करते हैं, इस पर ज़रूर सोचना चाहिए।